MGM अस्पताल पूरे कुल्हान का सबसे बड़ा अस्पताल है जहां गरीबों का मुफ्त इलाज किया जाता है जिसके लिए सरकार कडोडो रुपे खर्च करती है ऐसे में MGM हॉस्पिटल की विवस्था पर पहले भी कई बार सवाल खड़े हो चुके हैं इस बार विपक्ष के द्वारा चिकितसकों और मरीजों के बीच संबंध पर सवाल खड़ा किया जा रहा है जहां पूर्व मंत्री रामचेंदर सहिस अपने पूरे दल बल के साथ MGM अस्पताल पहुँच कर अपने कारेकरता के संबंध में डॉक्टरों से जानकारी प्राप्त करना चाह रहे थे जिसको लेकर पूर्व मंत्री और चिकितसकों के बीच कहा सुनी हो गए वहीं इस संबंध में जानकारी देते हुए पूर्व मंत्री रामचेंदर सहिस ने कहा कि अस्पताल में मरीजों की जानकारी लेने वाले अटेंडन्ट के साथ चिकितसक हमेशा दुर्वयवार करते ह ऐसे में राज्य सरकार एवं जिला प्रिशा सन चिकित्सकों पर कारवाई करे। और एक हमस्वें चुक्या उर्ची दोक्टर नहीं है और जो भी दोक्टर हैं वो टोक्टर ना मरीजों के साथ ना मरीज के साथ उसका घर के लोगों के साथ अच्छा विएव करते हैं नें इंतर चर्ण कुद टूरंत cooking AND किでは चाहिए ऐसी परिस्थिती में यह डॉक्टर यहां लापरवाही कोई ध्यान नेगलिजन्सी के सही लोग बेटर रहते हैं यह मजाग बना के रखा है आज यह प्रेस मीडिया के माधियम से यहां लोग सरकार से भी कहते हैं और यहां के जो सुपरिंडेंडेंडेंड है उनसे हम लोग कहना चाहते हैं मेडिकेल कॉलेज हस्पिटाल का जो बेवस्था है इस बेवस्था में अभी लंब इसको सुधार लाया जाए दूसरी और अस्पिताल में मौजूद महिला चिकित्सकोद्वारा पूर्व मंत्री एवं उनके सहीयोगियों पर महिलाओं से कुछ गरेगा जब मरीज को हम लग ही और उसको धिवस्थालत में देखे इसको स्च्शन हम लगाए उसको सच्षन हम तीक तो मंत्री जी कॉन होते है सुछ बरने वाले इसको कुछने का दिकार है लगए हम से इसे पर आइस्यों गjan na हुए दूसरे मरीज को देख लेके उन तो आप भी दिखा सेते अपनी हीरो पंती तपकॉन XT के साथ